दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि पुराने फ़ोन से नया phone में कैसे फ़ोटो ट्रांसफ़र कर सकते हो। कि आपने अगर नया फ़ोन ले लिया, जैसे कि ये मेरा जो फ़ोन देख रहे हो ये पुराना फ़ोन है और ये नया फ़ोन है। तो नया phone में मेरे गैलरी पे जाता हूँ तो एक भी ज़्यादा फ़ोटो नहीं है, फ़ोटो है ही नहीं। लेकिन मेरा ये पुराना फ़ोटो फ़ोन है, पुराना phone में कितना फ़ोटो दिख रहा है, तीन हज़ार नौ सौ नाइन्टी सिक्स फ़ोटो यहाँ पे टोटल दिखा रहा है। तो इस phone की जितने भी फ़ोटो वीडियो जितना मेरा है, तो सारा का सारा फ़ोटो वीडियो मैं नया phone में लूँगा। तो कैसे लूँगा इसका फुल प्रोसेस बताऊँगा। तो दो तरीका है, एक है कंप्यूटर पे लेके दूसरा मोबाइल पे लेने के लिए, तो वो तो अलग प्रोसेस है। कंप्यूटर लैपटॉप अगर आपके पास नहीं है तो कैसे लोगे, तो आपके एक phone से दूसरे phone में लेने के लिए तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, जो वीडियो देख पा रहे हो वीडियो को आपको लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे दबा के रख देना होगा। और इसके साथ साथ जो कमेंट बॉक्स देख पा रहे हो यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आपको यहाँ पे कमेंट कर देना है फ़ोटो, उसके बाद लिख देना है ट्रांसफ़र, फ़ोटो ट्रांसफ़र, ये एक कमेंट दोस्तों ज़रूर कर देना है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद आपको करना क्या होगा, आपके phone में और जो आपके नया phone है दोनों phone में एक app को इंस्टॉल करना होगा। और ये जो app है डायरेक्टली प्ले स्टोर पे आके आप डायरेक्टली सर्च करो शेयर, उसके बाद मी, ये app मिल जाएगा आपको, ठीक है, शेयर मी फाइल ट्रांसफ़र, ठीक है। और ये app जो है यहाँ से इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको सेम प्रोसेस से आपको दूसरा जो नया phone है उसमें भी इस app को शेयर मी सर्च करो, इस app को इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। उसके बाद एग्री कर देना है, उसके बाद ज्वाइन कर देना है, फिर नेक्स्ट कर देना है और फिर अलाउ कर देना है। फिर इस तरफ से आपके phone में व्हाइल यूजिंग the app, फिर व्हाइल यूजिंग the app, फिर अलाउ, फिर अलाउ, फिर इस तरफ से ये ओपन होगा, ठीक है। और यहाँ पे ओपन होने के बाद आपको करना क्या होगा, जो आपको पुराना phone है पुराना phone से सेंड पे क्लिक करना होगा और नया phone में रिसीव पे क्लिक करना होगा। उसके बाद जो नया phone में रिसीव पे क्लिक करोगे तो send system setting, system setting पे क्लिक करके अलाउ कर दो। उसके बाद यहाँ पे लोकेशन को सेटिंग पे जाके ऑन कर दो। उसके बाद ये टर्न ऑन ब्लूटूथ कर दो, क्योंकि ब्लूटूथ ऑन चाहिए, अलाउ कर दो। उसके बाद इनेबलिंग दिखाएगा। तो आपको करना क्या होगा, ये सारा का सारा जो फोटो है ना, आपको एक एक फ़ोटो सारा यहाँ पे यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो और फिर एल्बम पे जाके सारा का सारा एल्बम भी इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हो जितने भी आपके phone में। तो एल्बम पे सिलेक्ट करोगे तो एक क्लिक पे इस तरह से जितने एल्बम है सारा बड़े बड़े फाइल सिलेक्ट हो जाएगा, देखो इस तरह से, ठीक है। और जैसे यहाँ पे मैं एल्बम सिलेक्ट कर रहा हूँ, देखो 99 प्लस एल्बम सारा फोटो अभी सेंड करूँगा, ये एल्बम सिलेक्ट हो गया। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, पुराना phone में सेंड पे क्लिक कर लेता हूँ और फिर यहाँ पे ब्लूटूथ टर्न ऑन करने के लिए बोल रहे हैं तो टर्न ऑन अलाउ कर देता हूँ। उसके बाद ये कर देने के बाद फिर दोनों phone में आपको नेक्स्ट कर देना होगा, इसमें भी नेक्स्ट कर देना होगा, फिर यहाँ पे अलाउ आएगा। फिर ये जो आपके पुराने phone है इस phone में क्यू आर कोड को स्कैन करना होगा, नया phone में इस तरफ से आएगा। तो ये देखो इस तरफ से क्यू आर कोड स्कैन करना होगा। उसके बाद कनेक्ट आएगा आपके purane phone में, तो कनेक्ट कर देना होगा। उसके बाद नया phone में ये कनेक्ट होगा और कनेक्शन सक्सेसफुल दिखाएगा। उसके बाद दोस्तों जैसे कनेक्ट हो जाएगा, देखो कितनी स्पीड जो भी यहाँ पे फाइल है ट्रांसफ़र किया था, ये देखो कितनी स्पीड हो रहा है ट्रांसफ़र, इतना एम बी, और इतना समय लगेगा, कम समय में आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा। और ये सबसे ज़्यादा बेस्ट स्पीड ट्रांसफ़र फाइल है और ये ऐप है। तो बस आपके फ़ोन में थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि इतना सारा फ़ोटो है, 2000-3000 फ़ोटो, तो शायद लगभग 5-10 मिनट लग सकता है। लेकिन आप इसी प्रोसेस से एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में सारा पुराना फ़ोन की जितने भी फ़ोटो है नया फ़ोन में ला सकते हो। उसके बाद एल्बम पे जाओ और रिसेंट पे जाओ, रिसेंट पे जाके ये देखो जितना फ़ोटो आ रहा है अभी देख सकते हो, एक एक फ़ोटो सारा का सारा फ़ोटो यहाँ पे अभी पुराने फ़ोन की फ़ोटो naye phone me आ रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखो, अभी मैं इस फ़ोन की यहाँ पे गैलरी पे जाता हूँ और जितने भी फ़ोटो है ये देखो, और इस फ़ोन में नया फ़ोन में आ रहे हैं, ये देखो एक भी फेक नहीं है, देख सकते हो हंड्रेड परसेंट ये वर्क करता है। बस आपको ये जैसे मैंने प्रोसेस बताया इसी तरह से एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में, पुराने फ़ोन से नया फ़ोन में फ़ोटो इसी तरह से ला सकते हो, फ़ोटो वीडियो सब कुछ।